नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि अभी गर्मी के दिन है, उसके बाद आएगा रेनी सीजन। यहाँ पे एक प्रकार के फंगल इन्फेक्शन आपके private parts में बहुत ज़्यादा फैलता है जिसको बोला जाता है jock itch. तो jock itch क्यों होता है, किस लिए होता है, jock itch की सिम्टम्स क्या है और jock itch को कैसे जड़ से उखाड़ के हम फेंक सकते हैं, इसके बारे में वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए पहले बात करते हैं jock itch होता क्या है। jock itch एक फंगल इन्फेक्शन है, एक प्रकार के फंगाई जिसका नाम होता है टीनिया क्रूरिस। ये टीनिया क्रूरिस ये ऐसा फंगस है जो आपकी स्किन को पसंद करता है और स्किन को पसंद करके वहाँ पे धीरे धीरे ग्रो करता है, स्किन को ही अपना घर बना लेता है। आपने देखे होंगे कि गर्मी में आप जब ब्रेड या फिर ऐसे जैसे कोई भी खाना बाहर रखते हो तो वहाँ पे उसके ऊपर काले रंग का और सफ़ेद रंग का और ब्लू कलर का, ग्रीन कलर का अलग अलग ऐसे फंगस आ जाता है। वो जो फंगस होता है वो ब्रेड के ऊपर ग्रो करता है, ब्रेड को ऐसे घर बना के। वैसे ही कुछ फंगस है जो आपके स्किन को अपने घर बना के उगता है क्योंकि ये सारे पैरासाइट्स हैं। ऐसे ही फंजाई जो टीनिया क्रूरिस है जो आपकी private parts की जो एरिया है, थाई से लेके हुए बटक तक, उस एरिया में पर्टिकुलरली इन्फेक्शन को जो है स्प्रेड करता है, जिसको हम बोलते हैं यहाँ पे ये सारी, क्योंकि ये स्किन को पसंद करते हैं तो इसको हम बोलते हैं डर्माटोफाइट। डर्म मतलब डर्मा मतलब रिलेटेड टू स्किन, तो डर्माटोफाइट स्किन को पसंद करके ग्रो करता है। ऐसा ही है टीनिया क्रूरिस जिसके कारण jock itch होता है। अब देखेंगे कि एडवर्टाइजमेंट चलता है खुजली खुजली, और लोग ऐसे private parts खुजा भी नहीं सकते पब्लिक एरियाज में, ऑफिस में, कॉलेजेस में, स्कूल्स में, तो वहाँ पे बहुत सारे दिक्कत होंगे क्योंकि ये बहुत बहुत प्रॉब्लम और दिक्कतें खड़ा करते हैं। तो कौन कौन से सिम्टम्स है jock itch, let's see. देखो jock itch के जो सिम्टम्स है बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। जो एरिया में ये इचिंग होता है वो होता है प्राइवेट एरिया, थाई, थाई के नीचे, अंदरूनी हिस्से पे और पीछे की तरफ, ये सारे जगह कवर करके रखते हैं। पर्टिकुलरली बात करें ये jock itch मेल में, मतलब पुरुषों में ज़्यादा होता है देन फीमेल्स। फीमेल्स में नहीं होता ऐसा नहीं है, मगर मेल्स में बहुत ज़्यादा होता है पुरुषों में। क्यों इन्फेक्शन होता है?
और वहाँ पे पर्टिकुलरली
क्योंकि ये जो फंजाई है इसको गर्मी पसंद है, इसको मॉइस्चर पसंद है। अब सोच लो, गर्मी के दिन हिंदुस्तान में 40 डिग्री, 42 डिग्री, 45 डिग्री, 50 डिग्री सेल्सियस भी हो जाते हैं कुछ कई कई जगह पे। और वहाँ पे बट खास करके अगर मॉइस्चर ज़्यादा है, जैसे कि मुंबई में मॉइस्चर ज़्यादा होता है, महाराष्ट्र में टोटली, जैसे बात करें बिहार में, उड़ीसा में ज़्यादा मॉइस्चर होता है, वेस्ट बंगाल में ज़्यादा मॉइस्चर होता है, तो ये सारी जगह पे इतना मॉइस्चर होता है तो मॉइस्चर को भी पसंद करता है ये फंजाई। तो, तो गर्मी को पसंद करता है, मॉइस्चर को पसंद करता है, और दोनों एक साथ मिलता है गर्मी के टाइम पे एंड रेनी सीजन जब होता है तब भी ये दोनों टाइम पे ही ज़्यादा मिलता है, तो तब ये ग्रो कर जाता है बहुत ज़्यादा और उस एरियाज़ में ज़्यादा ग्रो करता है। जब ग्रो करेगा तो ऑटोमेटिकली उस जगह पे क्या होगा, रैश होगा, लाल कलर का एंड डॉट डॉट रैश, और बहुत ही खुजली होगा, बहुत ही वहाँ पे जलन होने लगेगा स्टार्ट। जलन के साथ साथ वहाँ पे ऐसा लगेगा कि कोई ऐसा कुछ इंजेक्शन दे दिया हो, ऐसे ऐसे जलन जैसा फील होना। जब जलन होगा आपको लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा खुजाओ, जब खुजाओगे तो अब बहुत ज़्यादा आपको आराम मिलेगा, मगर उससे जो सिचुएशन है वो बहुत ख़राब होगा। तो आपको अगर खुजली होता है तो उसको वैसे खुजाइए मत, आप मेडिसिन यूज़ करें, दवा यूज़ करें ताकि उस चीज़ को आप बंद कर पाए, स्टॉप कर पाए।
तो यही बात है। वहाँ पे अगर देखें तो आप पिक्चर में देख सकते हो लाल कलर का रैश, और ये रैश धीरे धीरे स्प्रेड होता है। पहले तो एक दो तीन रैश, फिर धीरे धीरे स्प्रेड होता है। जिस जगह पे ये स्प्रेड होने लगता है, फैलने लगता है, उस जगह का स्किन फ्लेकी हो जाता है, स्किन धीरे धीरे उठने लगता है। और कुछ सेवियर केसेस में अगर ये चीज़ आप बहुत दिनों तक, महीनों तक, सालों तक आप, आप ट्रीटमेंट नहीं करवाते हैं तो वहाँ पर वो धीरे धीरे ना छाले की तरह हो जाता है, ब्लिस्टर्स जैसे स्ट्रक्चर्स होने लगते हैं, पॉस्ट्यूल जैसे स्ट्रक्चर्स होने लगते हैं, जैसे पानी फील्ड ऐसे स्ट्रक्चर्स होने लगता है। वहाँ पे ये चीज़ बहुत दिक्कत भरा हो जाएगा। तो जब भी ये चीज़ कम में रहे तभी ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं कि jock itch की ट्रीटमेंट क्या है। टीनिया क्रूरिस और jock itch की ट्रीटमेंट सिंपल एक ही चीज़ है। यहाँ पे एंटी फंगल दवा, एंटी फंगल मेडिसिन, उसमें आता है क्लोट्रिमाजोल, उसमें आता है इट्राकोनाजोल, उसमें आता है टर्बिनाफिन, ठीक है, उसमें आता है लुलिकोनाजोल। ये सारे प्रकार के क्रीम्स इसमें आते हैं। और यहाँ पे देखो स्किन में अगर ऐसे लाल कलर के या फिर काला कलर का, ब्राउन कलर के ऐसे पैचेस नजर आ रहे हैं तो वहाँ पे आपको अप्लाई करना है, उस जगह के स्किन में आपको अप्लाई करना है ये सारे दवा। ये सारे जो एंटी फंगल दवा है अच्छे तरीके से काम करता है, माइल्ड केस से मॉडरेट केस में अच्छी तरीके से ये काम कर जाता है। आपको खाने की मेडिसिन ज़्यादातर केसेस में ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप शुरुआती दौर में ही ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दे तो। वहाँ पे आपको दिन में दो से तीन बार जहाँ पे भी इन्फेक्शन हो रहा है वहाँ पे इसको अप्लाई करना है। टर्बिनाफिन का जो इंडियन ब्रांड नेम है वो टर्बिसिप या फिर टर्बी बोल के आता है। क्लोट्रिमाजोल का आता है कैंडिड बोल के, और अलग अलग जो बात कर रहे थे लुलिफिन का वो आता है। तो क्लोट्रिमाजोल जो क्रीम है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीफंगल है जो आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो क्लोट्रिमाजोल का जो इंडियन ब्रांड नेम आता है वो होता है कैंडिड बी बोल के, आ, या फिर उसके साथ कुछ और प्रकार के भी क्रीम के नाम क्लोट्रिमाजोल के साथ ही आता है। और अपार्ट फ्रॉम that और एक होता है लुलिकोनाजोल क्रीम जिसका ब्रांड नेम है लुलिफिन, या फिर आप इस्तेमाल कर सकते हो टर्बिनाफिन बोल के और एक एंटीफंगल क्रीम, उसका ब्रांड नेम इंडिया में आता है टर्बिसिप टर्बी बोल के। तो ये सारे क्रीम्स आप इस्तेमाल करके देख सकते हो। दो से तीन बार अप्लाई करना है, टॉपिकल मतलब स्किन पे ही अप्लाई करना है जहाँ पे इन्फेक्शन है, पूरा स्किन पे नहीं, जहाँ जहाँ पे इन्फेक्शन है वहीं पे अप्लाई करना है, और मुंह पे अप्लाई मत कीजिएगा विदाउट कंसल्टिंग अ डॉक्टर। उसके साथ ये भी आता है कि अगर आप स्किन पे अप्लाई कर रहे हो, जिस जगह पे अप्लाई कर रहे हो जहाँ पे इन्फेक्शन है वहाँ पे, और इसको खाना नहीं है क्योंकि ये टॉपिकल क्रीम्स है, ठीक है। और एक चीज़, ये जो क्रीम आप अप्लाई करेंगे ये आपको करना है मिनिमम चार हफ्ते तक, मतलब एक महीने तक। अब हो सकता है कि आपको ये क्रीम इस्तेमाल करना चाहिए तीन महीने तक या छः महीने तक, मगर एक महीने तक तो करना ही है, उससे कम से काम नहीं चलेगा। क्योंकि हो सकता है कि after using it for two weeks, दो हफ्ते के बाद लगे कि जो इन्फेक्ट जो जगह थी इन्फेक्शन का वो ठीक होने लग रहा है, स्किन नॉर्मल होने लगा, फिर भी आप अगर इसको कंटिन्यू नहीं करेंगे तो बाद में इन्फेक्शन फिर से हो जाएगा, क्योंकि फंगल इन्फेक्शन बहुत ढीठ है, बहुत टाइम लेता है ठीक होने में। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना, उसके बाद ही ट्रीटमेंट प्रोसेस स्टार्ट करना है। और अगर ये सारे क्रीम की बात करें, ये माइल्ड टू मॉडरेट केसेस में काम आता है, मगर केस जब सीवियर हो जाए, बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, जहाँ पर छाले जैसा स्ट्रक्चर्स नज़र आ रहे हैं, पॉस्ट्यूल्स जैसे स्ट्रक्चर्स हो गए, एट that moment क्या करना है, वहाँ पे पर्टिकुलरली आपको कॉम्बिनेशन थेरेपी देना पड़ेगा, जहाँ पे ओरल मेडिसिन, खाने की दवा होगा, उसके साथ साथ ये क्रीम्स रहेंगे, वो आपको एक क्वालिफाइड डर्माटोलॉजिस्ट ही बता पाएंगे, उनके साथ कंसल्ट करें, फिर ये प्रोसेस ट्रीटमेंट जो स्टार्ट करें। और इसके साथ ख्याल रखना कि आप ट्रीटमेंट तो ले रहे हो, उसके साथ साथ कुछ कुछ चीज़ें करना है, जैसे कि जिस जॉकी को आप पहन रहे हो या फिर शॉर्ट्स पहन रहे हो उसको हर रोज़ आप चेंज करें, ठीक है। पुराने वाले को आप ठीक से डिटर्जेंट में वॉश करके फिर इस्तेमाल करें। विदाउट that आप इस्तेमाल मत करें, क्योंकि वो इन्फेक्शन ठीक होने में बहुत देर करेगा। ये चीज़ ध्यान में रखना, फिर आप jock itch से बच पाएंगे। That's all about jock itch, jock itch की सिम्टम्स, jock itch की ट्रीटमेंट इन डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.